हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आजकल की जैसा देखा जा रहा है कि यूथ के अंदर ट्रेडिंग को लेकर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है और साथ ही रोज नए नए ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स भी इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। तो ऐसे में I can understand अपने लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म चूज करना काफ़ी कंफ्यूजिंग टास्क हो गया है। तो काफ़ी रिसर्च करने के बाद आज मैं आप सबके लिए कंपैरिजन करने वाला हूं बिटवीन the best platforms जो आजकल ट्रेंड भी कर रहे हैं, जैसे BlinkX, Zerodha, Angel, Upstox, Groww, ताकि क्या है कि आपकी हेल्प हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इनका कंपैरिजन। जब बात आती है ब्रोकरेज की, तो BlinkX हमें ऑफर करता है दो अट्रैक्टिव प्लान्स अलग-अलग जरूरत के हिसाब से। तो पहला है वन नाइंटी नाइन रुपीज वाला प्लान, जो हमें प्रोवाइड करता है free trading on NSE and BSE, NSE F and O, currency trading for two months. और बात की जाए दूसरे प्लान सेवन नाइंटी नाइन रुपीज वाले प्लान की, तो यही सेम प्लान छह मंथ तक एक्सटेंड होता है। और ये फ्लेक्सिबिलिटी हम यूजर्स को अलाउ करती है टू चूज ए प्लान जो प्रॉपरली सूट करे हमारे ट्रेडिंग फ्रिक्वेंसी और प्रेफरेंसेस को। अब हम BlinkX को अदर प्लेटफॉर्म से कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले बात करें Zerodha की, तो ये ऑफर करते हैं zero brokerage for equity delivery investment on NSE and BSE, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए तो काफी बढ़िया है, लेकिन इंट्राडे ट्रेड्स के अंदर फ्लैट फीस लगती है ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर या zero point zero three percent पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर। और वहीं अगर हम Upstox की बात करें तो वो चार्ज करता है ट्वेंटी रुपीज ब्रोकरेज या two point five percent of trade value for equity delivery trading and lower fees for other type of trades with transparent charges, कोई भी हिडन फीस नहीं है। और बात करें Angel One की, तो वो ऑफर करता है zero brokerage on equity delivery and fix brokerage fee for other trades. और Groww की बात करें तो Groww ऑफर करता है competitive brokerage rates with twenty rupees per executed order for equity and twenty rupees for F N O. तो ये तो बात हो गई ब्रोकरेज की। BlinkX के अंदर क्या है कि एक बार हमें प्लान सेलेक्ट करना है, उसके बाद क्या है कि ब्रोकरेज ट्रेडिंग वगैरह फ्री होती है। और अब अगर हम बात करें प्लेटफॉर्म या ऐप की रेटिंग की, तो वहां भी BlinkX की रेटिंग काफी इंप्रेसिव है। प्ले स्टोर पर 4.8 आउट ऑफ 5 काफी बढ़िया रेटिंग है, और 4.6 ऑन ऐप स्टोर, ये भी काफी अच्छी रेटिंग है, जो कि क्लियरली बताता है कि काफी अच्छा रिलायबल और यूजर फ्रेंडली प्लेटफॉर्म है। वहीं अगर हम इसको बाकी प्लेटफॉर्म से कंपेयर करें, Zerodha, Upstox, Angel One, Groww, तो इनकी स्लाइटली लोअर रेटिंग है, जिनकी रेंज है करीबन 3.6 से 4.3 तक, जो इंडिकेट करता है वेरिंग यूजर एक्सपीरियंस। तो गाइस, आप कोई भी प्रोडक्ट लेने से पहले उसकी रेटिंग चेक करते हैं तो ये तो आपको पता चल गया कि आपको कौन सा प्लेटफॉर्म कंसीडर करना चाहिए। अब चलिए बात करते हैं सपोर्ट की, मतलब कस्टमर केयर वगैरह, जो मुझे पर्सनली लगता है कि भाई ट्रेडर्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट चीज है। तो गाइस, BlinkX हमें देता है लाइव चैट सपोर्ट जो इमीडिएट असिस्टेंस देता है यूजर्स को। और इस सपोर्ट की बात करें तो ये Upstox पर भी अवेलेबल है 8 A M to 7 P M तक। And to be honest BlinkX and Upstox customer support के मामले में बाकी सबसे काफी ज्यादा बेहतर है, क्योंकि अगर सपोर्ट के मामले में बाकी प्लेटफॉर्म्स की बात की जाए तो वहां पर उनको कॉल या मेल सेंड करनी पड़ती है, जिससे क्या है कि उनके सॉल्यूशन में काफी देर लग जाती है। अब बात करें प्री डिफाइंड रिपोर्ट्स या एनालिसिस की, तो BlinkX पर प्री डिफाइंड स्ट्रेटजीज और रियल टाइम पोर्टफोलियो इनसाइट्स जो इंक्लूड करता है इंस्टेंट व्हाट्सएप रिपोर्ट्स भी, जबकि Zerodha, Upstox, Groww, Angel वो भी रिपोर्ट्स देते हैं पर व्हाट्सएप पर नहीं मिलती है। और एक और यूनिक फीचर है BlinkX का कस्टमाइजेबल वॉच लिस्ट, जो यूजर्स को अलाउ करता है to rotate it horizontally, vertically, जैसा भी आपको ठीक लगे अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से। सो गाइज ये फीचर एनहांस करता है यूजर एक्सपीरियंस को और साथ ही इससे स्टॉक्स को ट्रैक करना काफी ज्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। फिर बात करें कॉल एंड ट्रेड सर्विस की, मतलब कॉल लगा के ट्रेड करते हैं, काफी लोगों को ऐप वगैरह में मुश्किल आती है, तो कॉल एंड ट्रेड सर्विस भी फ्री है BlinkX पर। तो ये कन्वीनियंस प्रोवाइड करता है यूजर्स को जो कि कॉल पर ट्रेड करते हैं। और अदर प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो Zerodha चार्ज करता है पचास रुपए प्लस अठारह percent GST for call and trade service. और इनकेस Upstox की बात करें तो call and trade cost twenty rupees per executed order with physical contract notes incurring an additional twenty five rupees per contract note along with courier charges. और वहीं डिजिटल कॉन्ट्रैक्ट नोट्स फ्री रहेंगे। और अगर बात करें Angel One की, तो call and trade charges twenty rupees plus GST per executed order, और ये चार्जेस लिए जाते हैं जब ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाए। और बात करें अब डेडिकेटेड रिसर्च की, तो BlinkX में एक सेक्शन है जो प्रोवाइड करता है stock buying advice for short term, long term and mid term investment along with F N O recommendations. और अगर Angel One की बात की जाए तो ये भी हम ट्रेडर्स को स्टॉक रिकमेंडेशंस देता है उनकी वेबसाइट पे। साथ ही dedicated research service Groww, Zerodha, Upstox पर अवेलेबल नहीं है। फिर दोस्तों नेक्स्ट बात आती है फंड ट्रांसफर फीस की, जो कि नेट बैंकिंग वगैरह में ज्यादा चार्जेस लग जाते हैं सब पर, पर BlinkX पर हमें कोई भी चार्जेस नहीं देने हैं फंड ट्रांसफर के। और वहीं बात करें Zerodha की, वहां पर हम पेमेंट गेटवे वगैरह यूज करके, नेट बैंकिंग का यूज करके अगर पेमेंट करते हैं तो नौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जीएसटी लगता है पर ट्रांजेक्शन। और वहीं Upstox की बात करें तो seven rupees per transaction charge किया जाता है नेट बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग में। और वहीं बात करें Angel One की, वहां पर कोई भी फीस नहीं लगती है। तो BlinkX और Angel One पर कोई भी चार्ज नहीं लगता, तो ये यूजर्स को काफी कॉस्ट इफेक्टिव ऑप्शन होता है। और लास्टली बात करें, BlinkX users को अलाउ करता है to create their own strategies with one click order directly within the app. और वहीं बाकी प्लेटफॉर्म्स में एडिशनल स्टेप्स की जरूरत रहती है और कुछ प्लेटफॉर्म्स में ये फीचर्स भी नहीं है। BlinkX का काफी यूजर फ्रेंडली इंटरफेस है जो अलाउ करता है यूजर्स को to effortlessly place one click order, create personalise strategies directly within the app. और ये जो सिंपल प्रोसेस है, this enhance the trading experience और हमें एम्पावर करता है टू मेक डिसीजन एफिशिएंटली। और वहीं अगर हम Zerodha की बात करें तो ये ऑप्शन ऑफर करता है टू क्रिएट स्ट्रेटजीज उनके स्टिक प्रो प्लेटफॉर्म में साइनिंग करके। Upstox भी यूजर्स को इनेबल करता है to create their option strategies. और Angel One की बात करें तो वो कोलैबोरेशन किया हुआ उनका स्ट्रिक के साथ, जो अलाउ करता है यूजर को to test and apply strategies. और अगर बात करें Groww की तो इसमें स्ट्रेटजीज बिल्डर का फीचर नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस कंपैरिजन वीडियो के अंदर सारे प्लेटफॉर्म्स के बारे में। और हाँ, ये अंत में मैं कह सकता हूं BlinkX ऑफर करता है competitive brokerage plans, excellent app rating, live chat support, comprehensive reports, unique watch list feature, free call and trade service, valuable research insight and no fund transfer fees, जो इसे बनाती है एक बहुत ही बढ़िया choice for beginners as well as experience traders. तो अगर आप BlinkX के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर प्रोवाइड करवा दिया, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये कंपैरिजन वीडियो आपको सही प्लेटफॉर्म चूज करने में काफी ज्यादा मदद करेगा। Wishing you all the best for your trading journey. तो उम्मीद करता हूं हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।